Other Input Devices, Objectives, इस लेस्न को करने के बाद आप जान सकेंगे कम्प्यूटर के अंदर आवाज, तस्वीर और विडियो कैसे स्टोर की जाती हैं? अब तक हमने कम्प्यूटर को Input देने वाली जिन Input Devices की तफसील लेखी, उनमें कीबोर्ड और माउस जैसी Input Devices शामिल हैं. लेगर आजकल के दोर में जहां हर काम जल्द जल्द और बेतरीन तरीके से करने की जरूरत होती है, वहां कुछ और Input Devices का होना भी जरूरी है. कीबोर्ड की मदद से हम कम्प्यूटर को ज़्यादतर Textual Information फराहम करते हैं. रोजमर्रा की जिन्दगी में Textual Information के साथ साथ कुछ और किसम की Information जैसे आवाज या तस्वीर भी महफूस करने की जरूरत पढ़ती है. आवाज या तस्वीर को स्टोर करने का कॉंसेप्ट नया नहीं है. आपको याद होगा कि हम आवाज को कैसर्थ वगेरा पर रिकॉर्ड करते हैं और इसके लिए माइक्रोफोन का इस्तिमाल करते हैं. आपको ये सुनकर हैरत होगी कि बिल्कुल इसी तरह कम्प्यूटर भी आपकी आवाज रिकॉर्ड करने की सहूलत मुहया करता है. यानि कम्प्यूटर को हम किसी इन्पुट डिवाइस के जरीए आवाज या साउंड की इन्पुट दे सकते हैं. कम्प्यूटर में भी साउंड को इन्पुट करने के लिए माइक्रोफोन का इस्तिमाल किया जाता है. जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रही हैं. बाजार में मुख्तलिफ किसम के माइक्रोफोन मौजूद हैं. अब आप जो माइक्रोफोन देख रही हैं, उसके साथ एक तार है, जिसकी ये नॉब या पिन आप कम्प्यूटर के साथ लगाते हैं. माइक्रोफोन की मदद से हम कोई भी आवाज कम्प्यूटर में इन्पुट कर सकते हैं. कम्प्यूटर पर आउडियो या आवाज स्टोर करने के बड़े फवाइद हैं. आप कम्प्यूटर के अंदर मौजूद आउडियो को बहुत आसानी से प्रोसेस कर सकते हैं. आवाज के अलावा आपने देखा होगा कि जब हमें कोई तस्वीर या इमेज की जरूरत होती थी, तो हम कैमरे की मदद से तस्वीर उतार कर एक एल्बम में महफूज कर लेते थे. जिस तरह कम्प्यूटर हमें आउडियो या आवाज को महफूज करने की सहूलत मौहिया करता है, बिल्कुल इसी तरह हम कम्प्यूटर के अंदर इमेजिस या तस्वीरें भी महफूज कर सकते हैं. अब आप स्क्रीन पर एक खास इन्पूट डिवाइस देख रहे हैं. ये स्कैनर कहलाती है. ये एक ऐसी इन्पूट डिवाइस है जिसके मदद से हम कोई भी टेक्स या इमेज कम्प्यूटर पर मुंतगिल कर सकते हैं. जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम एक आघस को जिसमें कुछ तसावीर बनी हुई हैं और कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको स्कैनर में डाल रहे हैं और जब ये इन्पूट डिवाइस अपना काम देखा चुकी तो हमें यही पेज कम्प्यूटर की स्क्रीन पर नजर आ रहा है यानि स्कैनर के जरिए हम हार कौपी में माजूद information को कम्प्यूटर के अंदर soft कौपी में तब्दील कर सकते हैं कम्प्यूटर में हम आवाज और तस्वीर के इलावा वीडियो भी मेहफूज कर सकते हैं. इसके लिए जो input devices इस्तमाल होती हैं, उनमें webcam, digital camera वगारा शामिल हैं. Summary इस लेसन में आपने देखा कि माउस और keyboard के इलावा कुछ और input devices हैं, जिन्में microphone, scanner और digital camera शामिल हैं. और videos भी computer के अंदर store की जा सकती हैं.